आज हम आपके लिए एक और आउशदिये गुणों से परिपूर्ण एक पौधी को लेकर के आए हैं पूरे देश के अंदर कड़ी पत्ता के नाम से मीठानीम के नाम से हम इसको जानते हैं यह आईरिवेद का एक बहुती गुणकारी लापकारी और आउशदिये गुणों से भरपूर आउशदिये पहुधा है ये एक यह कड़ी पत्ता बहुत सारे आपके रोगों को दूर करेगा और बहुत सारे रोगों से आपको यहाँ बचाएगा आपके शरी में कहीं पर भी पूरे शरी में खुझली होती हो, दाद खाज हो, तो इसके जड़ों को निकाल करके उस जड़के छिलके को घिस करके उस जगह लगाते हैं, तो उससे वह दाद खाज खुझली भी ठीक हो जाएगे, जैसे कि मैंने कहा पत्ते को पीसकर चीहरे पर लगाने से जो pimples हैं जाईयां हैं वो खतम हो जाती हैं और ये इस कड़ी पत्ता की तने की छाल को ले करके जड़ की छाल को ले करके घिस करके चंदन की तरह छाल को घिस करके ये आप लगाते हैं अपने चेहरे पर तो आपकी फुनसियां आपके दाने खतम हो जाएंगे और बहुत भीनी भीनी खुसबू इसमें से आती हैं, ये बड़ा मन को भाने वाली बहुत ही अच्छी खुसबू भी इसके अंदर है, तो यहाँ बहुत ही जमतकारी, बहुत ही लापकारी यहाँ प्रयोग है, तो निश्यत रुप से आप आज से इस मीठा नीम को, इस कड़ी पत को सिर्फ कड़ी पत्ता के रुप में नहीं, एक आउशदी पत्ता के रुप में जान गए, मैं ये समस्ता हूं, और आईए, पूरे देश में पाए जाने वाला इस कड़ी पत्ते का प्रयोग को भी हम बढ़ाएं, इनके द्वारा अपने शरी को निरोग बनाएं, सिर्फ म मसाले के द्वारा हम अपने शरी को नुकसान न पहुंचाएं, मसाले अमरीध हैं, उचित मात्रा में सेवन करना हम सिखें, वास्तर में ये संसार की पदार्थ, सवजम उचित इनका प्रयोग करके हम निरोग और निरामय बन सकते हैं